हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा, Seema's best kitchen में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ sevai custard falooda की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बनाना भी बहुत आसान है। खूब सारे फ्रूट्स से ये रेसिपी बनाई जाती है। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे, पैन गैस पर चढ़ा है, एक चम्मच घी डालेंगे। फिर हम सेवई ली है, बारीक वाली सेवई होती है ना, वो लेंगे। सेवई डालने के बाद इसे भूनना है, कलर चेंज होने तक भूनना है। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। ब्राउन कलर होने तक सेवई को भूनना है। आधा मिनट लगता है सेवई को भूनने को। सेवई का कलर चेंज हो चुका है, ब्राउन कलर आया है। तो हम दूध डालेंगे। यहाँ मैंने आधा लीटर दूध लिया है, गरम करके लिया है दूध। आप ठंडा भी डाल सकते हो। दूध डालने के बाद इसे लगातार हिलाना है चम्मच से। एक कटोरी चीनी डाली है, आप अपने स्वादानुसार चीनी कम ज़्यादा डाल सकते हो। इसे लगातार हिलाना है, गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। दो या तीन मिनट तक इसे सेवई को पकाना है दूध में। सेव सेवई पक चुकी है। यहाँ मैंने एक कटोरी में आधा कटोरी ठंडा दूध लिया है। एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। कस्टर्ड पाउडर को घुलने तक हिलाएंगे। यहाँ सेवई भी पक चुकी है। जो घोल बनाया है कस्टर्ड पाउडर का वही डालेंगे। एक हाथों से हिलाएंगे और एक हाथों से कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। इसे लगातार हिलाना है, नहीं तो गुठलियाँ बनेगी। इसे गाढ़ा होने तक हिलाना है। कस्टर्ड का दूध डालने के बाद इसे एक या दो मिनट तक पकाना है। यहाँ मैंने कुछ फ्रूट्स लिया है। आधा कटोरी अनार लिया है, आधा कटोरी चीकू, आधा कटोरी अंगूर लिया है, टूटी फ्रूटी लिए और सेब के टुकड़े लिए हैं। ये सब मैंने छोटे छोटे टुकड़े करके फ्रूट्स लिया है। ये सब फ्रूट्स हम फालूदा में डालेंगे। तो चलिए, यहाँ मैंने कांच के ग्लास लिया है। कांच के ग्लास में हम एक चम्मच से रोज़ सिरप डालेंगे। अंदर से ऐसे चम्मच से डालना है सिरप को। बहुत ही अमेजिंग दिखता है ऐसे डालने से। रोज़ सिरप का स्वाद भी बहुत अच्छा आता है फालूदा में।
रोज़ सिरप की जगह आप रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हो। यहाँ मैंने सब्जा के बीज भिगो के रखा था पानी में। तो पहले हम सब्जा के बीज डालेंगे। दोनों ही ग्लास में सब्जा के बीज डालेंगे। अच्छी तरह से भीग चुके हैं सब्जा के बीज। फिर हम जो कस्टर्ड बनाया था सेवई का, वही डालेंगे। बहुत ही टेस्टी बना है कस्टर्ड सेवई का। स्टेप बाय स्टेप सब डालेंगे। फिर हम फ्रूट्स डालेंगे। तो पहले हम सेब डालेंगे, सेब के टुकड़े। आप अपने मनपसंद के अनुसार कौन से भी फ्रूट्स डाल सकते हो। फिर हम अंगूर डालेंगे। फिर हम चीकू डालेंगे। चीकू के छोटे छोटे टुकड़े कर लिए। फिर हम अनार के दाने डालेंगे। अनार के दाने बहुत ही अमेजिंग दिखते हैं फालूदा में। फिर हम टूटी फ्रूटी डालेंगे। फिर सेवई कस्टर्ड डालेंगे। ऐसे करके स्टेप बाय स्टेप सब डालेंगे। जो पहले सब सेब डाले हैं, वैसे ही अब ऊपर ही सेब डालना है। ऊपर से थोड़ा सा टूटी फ्रूटी ही डालेंगे। टूटी फ्रूटी का डालने से बहुत ही कलर अच्छा दिखता है। थोड़ा सा ऊपर सेवई कस्टर्ड डालेंगे। लास्ट में हम थोड़ा सा रोज़ सिरप डालेंगे। रोज़ सिरप का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है फालूदा में। कलरफुल ही दिखता है फालूदा। तो तैयार है सेवई कस्टर्ड फालूदा। बहुत ही टेस्टी बना है। बनाना भी बहुत आसान है, कम समय लगता है, लेकिन टेस्टी भी बहुत है। आप ज़रूर घर पे बनाइएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा। गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा फालूदा पीने का मज़ा ही कुछ और है। तो आप ज़रूर घर पे बनाइए और पीकर मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो एक चम्मच से मैं एक ग्लास में मिक्स करके दिखाती हूँ। बहुत ही टेस्टी और कलरफुल फालूदा बना है। रोज़ सिरप से बहुत ही कलर अच्छा आया है फालूदा में। मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले नए नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।